नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप कैसे अपने बच्चों का जो खून है, जो blood है, उसको इंक्रीज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। अगर आपके बच्चे के शरीर में जो है हीमोग्लोबिन की मात्रा कम है या blood की मात्रा कम है तो। और साथ ही साथ अगर ये जो चीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ, इस चीज़ को अगर आप बच्चों को सर्दियों में देते हैं अच्छी तरीके से, इससे क्या होगा, बच्चे की जो आईसाइट है उसको भी इंक्रीज़ होने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। क्योंकि देखिए जो हम चीज़ें लेने वाले हैं यहाँ पे, उन चीज़ों से क्या होगा, बच्चों की जो blood है उसमें भी ग्रोथ होगी और आंखों की रोशनी में भी। तो चलिए जान लेते हैं इसको बनाने के लिए हमें कैसे कैसे क्या क्या करना होगा। तो देखिए यहाँ पे मैं दिखा देती हूँ आपको आपको क्या क्या लेना है। ये चीज़ें आपको लेनी है। अगर आपका बच्चा छोटा है, आप स्टार्टिंग करने वाली हैं, तो मैं आपको यही कहूँगी इन सब चीज़ों की आधी क्वांटिटी लीजिए, पहले थोड़ा बना के देखिए। अगर आपको लगता है कि हाँ आपका बच्चा उसको पसंद कर रहा है, तब आप इसको थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा बढ़ा दीजिएगा, ठीक है। स्टार्टिंग में आप कम ही रखिएगा। थोड़ा जैसे मैंने यहाँ पे ले रही हूँ अपने दो साल से बड़े बच्चे, दो साल का बच्चा मेरा है, जैसे टू टू ईयर प्लस हो गया है, तो मैं यहाँ पे एक गाजर ले रही हूँ, एक छोटा सा टमाटर ले रही हूँ और एक चुकंदर का एक एक पार्ट ले रही हूँ, ठीक है। इसको बनाना कैसे है अच्छी तरीके से देखिएगा। चुकंदर जैसे कि ये पूरा एक चुकंदर था, मैंने इस चुकंदर का हाफ पार्ट लिया है। मैं इसको जो है आधा जो है मैं इसको कल ले लूँगी, उसके बाद आधा जो है परसों। तो मैं एक चुकंदर तीन दिन आराम से चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको लेना है, इसको फिर अच्छी तरीके से लेके इसको साफ़ कर लेना है और गाजर को भी आपको छिलका हटा देना है। इसके बाद इसको अच्छी तरीके से साफ़, मतलब अच्छे साफ़ पानी से इसको साफ़ करके आपको जो कुकर में चार सीटी में इसको बॉईल करना है सिर्फ, ठीक है। तो चलिए जान लेते हैं आपको इसको कैसे बॉईल करना है। देखिए दोस्तों, मैंने जो यहाँ पे जो है चुकंदर के फोर पार्ट्स कर दिए हैं और एक टमाटर डाल दिया है और जो है जो गाजर है उसको भी कट करके डाल दिया है। साथ ही साथ इसको, इसके लिए मैंने जो है हाफ, मैं आप कह लीजिए आधा गिलास से थोड़ा ज़्यादा पानी ही यूज़ किया है, तो आप भी ऐसे कर लीजिएगा। इसी के साथ मैं इसमें जो है हल्का सा थोड़ा सा नमक डाल दूँगी, ठीक है। ये चीज़ें आपको करना है। उसके बाद इसको जो है आपको बॉईल करने के लिए रख देना है। ये देखिए दोस्तों, ये जो अच्छी तरीके से बॉईल हो गया है। अब हम जो है इसको स्पून स्पून की हेल्प से जो है अलग बाहर निकाल लेंगे, ठीक है ना। देखिए दोस्तों, ये जो है प्लेट में मैंने निकाल लिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है ना। तो ये मैंने निकाल लिया। अब मैं इसको इसको ठंडा होने के लिए होने के लिए रख दूँगी। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसको जो है जार में अच्छी तरीके से मैश करेंगे। एक बात और, ये जो पानी आपका बचता है इसको जो आपको फेंकना नहीं है अभी, ठीक है। इसको भी आपको ऐसे ही रखना है क्योंकि इसमें नमक भी मिला हुआ है। ये पानी भी बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इसको ठंडा होने देते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा जो मटेरियल है, आप कह लीजिए गाजर, चुकंदर, जो टमाटर, वो अच्छी तरीके से थोड़े बहुत ठंडे हो चुके हैं, ठीक है ना। अब मैं इसका जो टमाटर का ऊपर का छिकला है इसको निकाल दूंगी। आपको भी इस तरीके से निकाल देना है बच्चों के लिए, ठीक है ना। ये इसको आपको जो है निकाल के अलग कर देना है, ठीक है ना। तो अब ये जो मटेरियल है इसको हमें क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ। तो ये चीज़ क्या करनी है आपको, इस तरीके से जार लेना है। आप जो है हैंड जो हैंड ब्लेंडर होता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इसको आपको जो है इस तरीके से इसमें डाल देना है, ठीक है, ये देखिए। और इसका जो ये थोड़ा बहुत पानी है इसको भी इसमें इस तरीके से डाल देना है। इसमें ऑलरेडी अभी नमक है तो इतनी कोई ज़रूरत नहीं है नमक डालने की आपको एक्स्ट्रा। जब आपको लगता है उसके बाद आप इसको डाल दीजिएगा, ठीक है ना। अब हम जो है इसको अच्छे तरीके से ये देखिए इसको कर देंगे कवर और इसको जो है पीस लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये जो पिस चुका है अच्छे तरीके से। देखिए मैं इसको आपको ओपन करके दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल जैम की तरह लगता है ये। बच्चों को आप खिलाइए, इससे बच्चों की जो blood है उसको बढ़ने में बहुत हेल्प मिलेगी। साथ साथ बच्चों की आईसाइट जो है उसमें भी बहुत ही ज़्यादा इंक्रीजमेंट होगी, बच्चों की रोशनी अच्छी हो जाएगी आंखों की, ठीक है ना। तो इसको मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ अब, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका जो सिर्फ एक गाजर, थोड़ा सा चुकंदर और एक टमाटर से इतना पेस्ट बन गया है। आपका बच्चा अगर छोटा है तो आप जो है हर एक चीज़ हाफ क्वांटिटी में लीजिएगा और तब इसका इस तरीके से पेस्ट बना के बच्चे को प्यूरी टाइप हो जाता है, इसको आप बच्चे को ईजिली खिला सकते हैं। बच्चे का खून बहुत अच्छे तरीके से बढ़ता है और बच्चे की, अगर बच्चे का खून बढ़ेगा तो उसमें ताकत भी बढ़ेगी और उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी, है ना। तो हमें बच्चों को ये चीज़ खिलानी चाहिए सर्दियों में, तो बहुत ही अच्छा है बच्चों के लिए। और देखिए अब मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, अगर आपको लगता है कि जो पेस्ट जो है वो गाढ़ा है तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, मैंने आपको बताया था जो पानी है उसको फेंकना नहीं है, तो वो जो पानी इस तरीके से मैंने यहाँ निकाल लिया है, तो इसको आप क्या कर सकते हैं, जैसे कि मेरा ग्राइंडर है, मैं इसी में थोड़ा सा इस तरीके से डाल दूँगी और इस तरीके से इसको इस इस तरीके से ऐसे करके इसमें डाल दूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से क्या होगा, इसका जो ये कह लीजिए ये जो है अच्छी तरीके से थोड़ी और पतली प्यूरी हो जाएगी बच्चों को खिलाने के लिए, जिससे बच्चों को इजीली वो खा सके, ठीक है। एक चीज़ और, अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा जो टमाटर के बीज है वो नहीं खा रहा, तो आप पीसने से पहले वो टमाटर के बीज अलग कर दीजिएगा, ठीक है। और ये पानी आप खुद पी लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद करेगा आपको भी, इसको फेंकिएगा मत, ठीक है ना। और अगर आप नहीं पीना चाहते तो आप बच्चों को, जब भी आपका बच्चा पानी मांगे आप ये पानी दीजिए, बच्चों को बहुत हेल्प मिलेगी उससे, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप बच्चों को दीजिए, बच्चे का blood बहुत जल्दी इंक्रीज होगा सर्दियों में। ये जो प्यूरी है आपको जो है वन ईयर प्लस बच्चों को ही देना है, एक साल से छोटे बच्चों को आप मत दीजिए, ठीक है ना। और साथ ही साथ जैसे कि इसमें सारी चीज़ें हैं, blood को blood को बढ़ाने के लिए ही सारी चीज़ें हैं। शुरू शुरू में आप जो है क्वांटिटी थोड़ी चुकंदर की थोड़ी ही रखिएगा, जिससे कि उसको कड़वापन ना लगे। धीरे धीरे आप उसकी क्वांटिटी को बढ़ाइएगा, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। और हाँ, अगर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके जरूर पूछिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा सभी मम्मी लोगों के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, thanks for watching.